कोडिंग सीखने के बाद किसी भी कमपनी में 50-60,000 रुपे सैलरी पर आप जॉब कर सकते हैं आपने कोडिंग के बारे में जरूर सुना होगा लेकिन आप कन्फ्यूज होंगे आखिरकार कोडिंग होता क्या है आज हम आपको बताने वाले हैं बड़े ही असानी से की कोडिंग क्या होता है माल लिजए आपको कम्प्यूटर पर हलो कम्प्यूटर का कमाड देना है मतलब कम्प्यूटर से आपको कहना है हलो कम्प्यूटर आप इसे बोल कर या लिख कर नहीं दे सकते हैं Hello Computer print करना है क्योंकि यह आपका एक language है Computer आपकी भासा नहीं समझता Computer केवल नमबर की भासा समझता है उसे केवल 1 और 0 की भासा समझ में आती है इन नमबर के अलागला combination से ही Computer अलागला command लेता है इसमें सबसे बड़ी परिशानी है 1 और 0 से करोरो population आखिरकार इसे type कौन करेगा इससे निपटने के लिए Computer की कई सारी language बनाई गई है For example C++, Java, Python Programming या language ऐसे ही तर नियमों को सीख कर App और Website बनाई जाती है Coding के नियमों को syntax करते हैं Basic से आप भी Coding सीख सकते हैं लेकिन आप यह सोचते हैं कि Coding हम कहां से सीखें, कैसे सीखें, इसको सीखने में हमारी क्या फिस लगेगी Coding सीखने के लिए Best Institute कौन सा है Coding आप किसी भी Computer Institute से सीख सकते हैं अगर आप Interest के साथ Coding सीखना चाहते हैं तो Internet सबसे बहतर विकल्प है आपके लिए यहाँ पर App, Website, YouTube से आप Coding सीख सकते हैं आपको YouTube या फिर बहुत से ऐसे Website मिल जाएंगे जहां से बिलकुल Free में आप Coding सीख सकते हैं बिना एक रुपे खर्च किये Coding आज के समय में काफी popular course है अगर आप Coding सीख लेते हैं तो आप किसी भी company या फिर आप अपना खुद का वर्क स्टार्ट कर सकते हैं Coding का course आपके career के लिए एक बहतर विकल्प है आपको Coding सीखने के बाद App बनाना, Website बनाना सीख जाते हैं Coding सीखने के बाद किसी भी company में 50-60,000 रुपे salary पर आप job कर सकते हैं Coding सीखना हर किसी की बात नहीं है अगर आपका interest है तो आप तभी Coding सीख सकते हैं और अपना career बना सकते हैं